हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल। तो ये हमारा समसामयिकी ghatnachakr का करंट अफेयर का बुक है, जो january माह का करंट अफेयर आप लोगों को मिलेगा। तो इसका आज हम जो करने वाले हैं वो हमारा होगा योजना से संबंधित, जितने भी योजना वगैरह है इसमें इसको हम कवर करेंगे। तो इसका हमने playlist बना दिया है, आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा। इसका पार्ट बाय पार्ट वीडियो मैंने अपलोड किया है, तो आप लोग जाके उस वीडियो को देख सकते हैं। और जिन लोगों को इसका PDF चाहिए, हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ से जाके ज्वाइन कर ले और इसका PDF आप लोग प्राप्त कर सकते हैं। और जिन लोगों ने अभी तक हमारा चैनल Subscribe नहीं किया है, प्लीज़ उन लोगों हमारे चैनल को Subscribe जरूर कर ले। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर लाइक कर ले। तो आज हम पढ़ेंगे योजना और परियोजना, इस दोनों को कवर करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बता दें, इसमें दिया हुआ है परियोजना निरामयी। परियोजना निरामयी जो एक परियोजना है और यह जो है राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन एनएचएम द्वारा असम में इस परियोजना की शुरुआत हुई है। निरामयी परियोजना का कहाँ शुरुआत हुआ है? असम में, ठीक है। और यह जो है राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन द्वारा शुरू किया गया है। और यह परियोजना राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन द्वारा पीरामल स्वास्थ्य और सिस्को के सहयोग से राज्य में सार्वजनिक स्वास्थ्य देखभाल वितरण को मजबूत करने हेतु शुरू की गई है। तो ये इसका उद्देश्य है, ठीक है। नेक्स्ट है चीता पुनर्वास के लिए कार्य योजना। चीता पुनर्वास के लिए तो केंद्रीय पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री भूपेंद्र यादव द्वारा राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण की 19वीं बैठक में इस कार्य योजना का अनावरण किया गया। कब किया गया? 5 january को। और यह 19वीं थी। और इस कार्य योजना के तहत अगले 5 वर्ष की अवधि में देश के विभिन्न राष्ट्रीय उद्यानों में 50 चीते पुनर्वास रखे जाएंगे। कितने? 50। और यह जो है इस अवसर पर उन्होंने एक वाटर एटलस का भी विमोचन किया है। और इस एटलस में भारत के बाघ वाले क्षेत्रों के सभी जल निकायों का चित्रण है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। उसके बाद है मिंदम मंजमपई योजना। मिंदम मंजपई योजना ये जो है तमिलनाडु के मुख्यमंत्री का नाम जो है एम के स्टालिन के द्वारा इस योजना की शुरुआत की गई है। और यह योजना जनता द्वारा कपड़े की थैलियों के उपयोग को बढ़ावा देने और प्लास्टिक की थैलियों को उपयोग को राज्य में हतोत्साहित करने के लिए शुरू किया गया है मिंदम मंजपई योजना। नेक्स्ट है मुख्यमंत्री वायु स्वास्थ्य सेवा, जिसे एयर एम्बुलेंस सेवा, यह जो है उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक के द्वारा शुभारंभ किया गया है। और यह सेवा राज्य के दूरस्थ और पिछड़े क्षेत्रों के लोगों को स्वास्थ्य सेवाएं प्रदान करने के लिए शुरू की गई है। और पहले चरण में 4 जिला को दिया गया है, जिसमें मालकानगिरी है, मलकानगिरी है, न-, नवरंगपुर है, कालाहांडी है, नुआपाड़ा है। यहाँ के लोगों को मुफ्त में उपलब्ध होगी। अगला देखते हैं, नेक्स्ट है सूरत मेट्रो रेल परियोजना। सूरत मेट्रो रेल परियोजना जो है ये भारत सरकार और जर्मनी विकास बैंक के फंड डब्ल्यू के मध्य इस मेट्रो रेल परियोजना हेतु 424.26 मिलियन ऋणों सॉरी मिलियन यूरो का ऋण समझौता हस्तांतरित हुआ है सूरत मेट्रो रेल परियोजना के लिए। और यह जो है 40.35 किलोमीटर लंबी इस परियोजना की कुल लागत राशि 1.50 मिलियन बिलियन यूरो है, जिनमें से 442.26 मिलियन यूरो का वित्त पोषण के ए एफ डब्ल्यू करेगा। ठीक है, नेक्स्ट है यह परियोजना फ्रांस की विकास एजेंसी ए ए एफ डी एजेंसी जिसे शॉर्ट में जिसका नाम है एजेंसी फ्रेंचाइज डी डेवलपमेंट द्वारा सह वित्त पोषित है। ठीक है, तो ये जो है मेट्रो से संबंधित है। नेक्स्ट है हमारा प्रोजेक्ट अंबर। प्रोजेक्ट अंबर जो है राष्ट्रीय कौशल विकास निगम और जनरेशन इंडिया फाउंडेशन द्वारा कौशल और रोजगार के बीच अंतर को कम करने हेतु नई दिल्ली में इस योजना की शुरुआत की गई है। अंबर की योजना की शुरुआत कहाँ? नई दिल्ली में। और अंबर का पूर्ण रूप है accelerated mission for better employment and retention. बेहतर रोज, इसका हिंदी मतलब है कि बेहतर रोजगार और प्रतिधारण के लिए त्वरित मिशन। ठीक है, बेहतर रोजगार और प्रतिधारण के लिए त्वरित मिशन। नेक्स्ट है इस योजना को कौशल और उद्यमिता मंत्रालय संकल्प, जिसे skill acquisition and knowledge awareness for livelihood promotion, इसका फुल फॉर्म है संकल्प का, कार्यक्रम और निजी परोपकार के तहत समान रूप से वित्त पोषित किया जाएगा। तो संकल्प का आप लोग फुल फॉर्म याद रख लेंगे। और इसका उद्देश्य है कि तीस हजार युवाओं को प्रशिक्षित करना, जिसमें से पचास प्रतिशत महिलाएं होगी। अगला देखते हैं सहाय योजना। सहाय योजना जो है वो झारखंड के मुख्यमंत्री कौन है? हेमंत सोरेन। इनके द्वारा राज्य में खेल और खेल प्रतिभा को बढ़ावा देने हेतु इस योजना का शुभारंभ किया गया। और सहाय का पूर्ण रूप है sports action towards harnessing aspiration of youths. और इस योजना के माध्यम से पहले चरण में नक्सल प्रभावित साईबासा सॉरी चाईबासा, सरायकेला, खरसावां, खूंटी, गुमला एवं सिमडेगा के 14 से 19 वर्ष की आयु के बहत्तर हजार युवक युवतियों को खेल के क्षेत्र में अपना हुनर दिखाने का अवसर प्राप्त होगा। कौन सा योजना है ये? सहायक योजना। नेक्स्ट देखते हैं, सहायक नहीं मतलब सहाय है। आगे देखते हैं, अब है खेल नर्सरी योजना 2022-23। यह जो है हरियाणा के खेल में एवं युवा मामलों के मंत्री सरदार संदीप सिंह के द्वारा प्रदेश में खेलों को बढ़ावा देने के उद्देश्य से योजना की शुरुआत की गई है। और देखिए यहाँ पे खेल नर्सरी है तो समझ में ही आ रहा है कि खेल से बस कहाँ का है ये, हरियाणा का। और इस योजना के तहत ओलंपिक, एशियाई और राष्ट्रमंडल खेलों में शामिल खेलों के लिए खेल नर्सरी खोली जा रही है। इसके तहत सरकारी, निजी शिक्षण संस्थान एवं निजी खेल संस्थानों में खेल नर्सरी की शुरू होगी। ठीक है, अगला है प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना। यह जो है आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडलीय समिति द्वारा 2021 से 26 तक के लिए इस योजना का क्रियान्वयन को मंजूरी दे दिया गया है। और इस अवधि के लिए इस योजना हेतु तिरानवे हजार अड़सठ करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है, जिसमें राज्यों के लिए सैंतीस हजार चार सौ चौवन करोड़ रुपए की केंद्रीय सहायता शामिल है। आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडलीय समिति ने त्वरित सिंचाई लाभ कार्यक्रम, हर खेत को पानी और भूमि वाटरशेड विकास घटकों को भी वर्ष 2021 से 26 तक जारी करने को मंजूरी प्रदान की है। उसके बाद है एआईपी के अंतर्गत 2021 से 26 के दौरान कुल आंतरिक सिंचाई क्षमता जो है वो 13.88 लाख हेक्टेयर तक करने का लक्ष्य रखा गया है। रेणुका जी बांध परियोजना हिमाचल प्रदेश और लखवार बहुउद्देशीय परियोजना का है उत्तराखंड नामक दो राष्ट्रीय परियोजना हेतु 90% केंद्रीय वित्त पोषण का प्रावधान किया गया और दोनों परियोजना यमुना बेसिन में भंडारण शुरू करेगी, जिससे यमुना बेसिन की पूरी हिस्से के छह राज्यों या केंद्रशासित प्रदेशों में जलपूर्ति होगी। छह राज्य या संघ शासित क्षेत्र दिल्ली, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, हरियाणा एवं राजस्थान, यही छह राज्य हैं। नेक्स्ट है काशी विश्वनाथ धाम। प्रधानमंत्री द्वारा इस धाम के पहले चरण यानी निर्माण की लागत राशि जो है वो तीन सौ उनचालीस करोड़ रुपया का लोकार्पण किया। आगे देखते हैं। और इस परियोजना के अंतर्गत गंगा नदी ने ललिता घाट से काशी विश्वनाथ मंदिर तक 400 मीटर तक पैदल यात्रा पथ शामिल है। और इसी परियोजना अब लगभग 5 लाख वर्ग फीट के क्षेत्र में विस्तारित है और इससे पूर्व यह परिसर मात्र 3000 वर्ग फीट में था। पहले चरण के तहत 23 नए भवनों का उद्घाटन किया गया। इससे पूर्व काशी विश्वनाथ मंदिर का पुनर्निर्माण महारानी अहिल्याबाई होलकर ने कराया था। ये भी इम्पोर्टेंट है। उसके बाद है आत्मनिर्भर हस्तशिल्पकार योजना। आत्मनिर्भर हस्तशिल्पकार योजना यह जो है पूर्वोत्तर विकास वित्त निगम लिमिटेड द्वारा पूर्वोत्तर क्षेत्र के छोटे स्तर पर काम करने वाले हस्तशिल्पकारों का विकास करने के उद्देश्य से इस योजना की घोषणा की गई है। और योजना के अंतर्गत आय सृजन गतिविधि की स्थापना, विस्तार, आधुनिकीकरण, कार्यशील पूंजी की आवश्यकता और क्षेत्र से संबंधित अन्य गतिविधियों के लिए सब सावधि ऋण के रूप में भी वित्तीय सहायता प्रदान की जाएगी। अगला है श्रेष्ठ योजना। श्रेष्ठ योजना जो है वो केंद्रीय मंत्री डॉक्टर वीरेंद्र कुमार द्वारा इस योजना का शुभारंभ किया गया। कौन सी योजना का? श्रेष्ठ योजना का। और इस योजना के तहत अनुसूचित जाति के छात्रों के सामाजिक आर्थिक उत्थान और समग्र विकास के लिए प्रतिष्ठित निजी स्कूल में गुणवत्तापूर्ण आवासीय शिक्षा प्रदान की जाएगी। और अगले पाँच वर्ष में सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय ने लगभग 300 करोड़ रुपए की मदद के साथ अनुसूचित जाति के 24,800 मेधावी छात्रों को सहायता देने का निर्णय लिया है। अब अगला परियोजना परियोजना जो है वो है आर आई एच ए बी परियोजना। यह जो है आर आई ये खादी विकास और ग्राम उद्योग आयोग यानी के के वी आई सी ने इन्हें नन्ही मधुमक्खियों का उपयोग कर हाथी मानव संघर्ष रोकने हेतु असम के गोलपाड़ा जिले के मोरनोई गांव में इस परियोजना <coughs> सॉरी इस परियोजना की शुरुआत की। कहाँ? मोरनोई गांव में। और असम में स्थानीय वन विभाग के सहयोग से इस परियोजना को लागू किया गया, आर आई एच वी परियोजना को। और इस राज्य में 2014 से 2019 के बीच हाथियों के मामले के कारण 332 लोगों की मृत्यु हो गई थी। आगे देखते हैं। इससे पूर्व 15 मार्च 2021 को कर्नाटक के कोडागू जिले में 11 स्थानों पर यह परियोजना शुरू की गई थी। कहाँ? कर्नाटक के कोडागू जिलों। उसके बाद है राष्ट्रीय शिक्षुता प्रशिक्षण एन टी एस। ये आर्थिक मामलों के मंत्रिमंडलीय समिति द्वारा इस योजना को अगले पाँच वर्ष 2021 से 22 और 25 से 26 तक जारी करने हेतु मंजूरी दे दी गई है। और योजना और अप्रेंटिसशिप प्रशिक्षण प्राप्त करने वाले प्रशिक्षकों को तीस हजार चौवन करोड़ रुपए की वृत्ति का सहायता प्रदान की जाएगी। ठीक है, आगे देखते हैं। मतलब योजना के अंतर्गत क्या किया जाएगा कि अप्रेंटिसशिप प्रशिक्षण जो मतलब ट्रेनिंग जो है उसको प्राप्त करने वाले जो मतलब जो प्रशिक्षुक होंगे उनको तीस हजार सॉरी तीस सौ चौवन करोड़ रुपए की वृत्ति का सहायता प्रदान की जाएगी। ठीक है, अगला है कि उद्योग और वाणिज्य संगठनों के द्वारा लगभग 9 लाख रुपए प्रशिक्षकों को प्रशिक्षित किया जाएगा। और इंजीनियरिंग, मानविकी विज्ञान और वाणिज्य में स्नातक और डिप्लोमा कार्यक्रम पूरा करने वाले प्रशिक्षकों को क्रमशः नौ हजार रुपये और आठ हजार रुपये की वृत्तिका प्रदान की जाएगी।
नेक्स्ट है आत्मनिर्भर कृषक सम्मानित विकास योजना। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा चालू वित्तीय वर्ष 2021 से 22 से राज्य में इस योजना को लागू किए जाने का प्रस्ताव स्वीकृत है, जो 3 दिसंबर 2021 से। और योजना आवर्त कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय भारत सरकार के मानक के अनुसार प्रदेश के प्रत्येक विकास खंड में आगामी तीन वर्ष में कुल 1475 कृषक उत्पाद संगठन का गठन राज्य बजट से किया जाएगा। अगला है महोबा। महोबा का उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश में विभिन्न परियोजनाओं राष्ट्र को समर्पित है और प्रधानमंत्री द्वारा समर्पित इन परियोजनाओं में अर्जुन सहायक परियोजना, रतौली बियर परियोजना, भावनी बांध परियोजना और मझगांव सिल्ली स्पिरकल परियोजना शामिल है। और इन परियोजनाओं की कुल लागत राशि जो है वो बत्तीस सौ पचास करोड़ रुपए से अधिक है। इनके संचालन से महोबा, हमीरपुर, बांदा और ललितपुर जिले में लगभग पैंसठ हजार हेक्टेयर भूमि सिंचित हो सकेगी। साथ ही इन परियोजनाओं से पेयजल की आपूर्ति भी होगी। और प्रधानमंत्री ने झांसी के गरौठा में 600 मेगावाट के अल्ट्रा मेगा सोलर पार्क की आधारशिला भी रखी है। नेक्स्ट है तेजस्विनी और हौसला योजना। यह जो है केंद्रीय वित्त एवं कॉरपोरेट मामलों की मंत्री निर्मला सीतारमन के द्वारा 18 से 35 वर्ष की आयु की लड़कियों के लिए अपना व्यवसाय शुरू करने हेतु जम्मू कश्मीर की इन दो परियोजनाओं की शुरुआत की गई है। कब? 23 नवंबर 2021। और तेजस्विनी योजना के तहत युवा महिलाओं को उनकी विशेषज्ञता, योग्यता और स्थानीय परिस्थिति के अनुकूल लाभकारी रोजगार उद्यम स्थापित करने हेतु 5 लाख रुपए तक की वित्तीय सहायता प्रदान की जाएगी। हौसला योजना महिला उद्यमियों उनके संबंधित क्षेत्रों में रोल मॉडल के रूप में सशक्त बनाने हेतु जम्मू कश्मीर व्यापार संवर्धन संगठन के तहत शुरू की गई। और इस योजना का उद्देश्य क्षमता सुधार, ऋण सहायता, विपणन सहायता, परामर्श प्रदान करना है। साथ ही उन्होंने जम्मू कश्मीर में पर्यटन विकास के लिए पंजाब नेशनल बैंक की शिखर और शिकारा योजना की भी शुरुआत की है। अब है सार्वभौमिक सेवा दायित्व निधि योजना। सार्वभौमिक सेवा दायित्व निधि योजना यह जो है केंद्रीय मंत्रिमंडल के द्वारा पांच राज्यों के आकांक्षी जिले में जो गांव मोबाइल सेवा के दायरे में नहीं है उन गांवों में मोबाइल सेवा के प्रावधान हेतु इस योजना को मंजूरी दिया गया है। और इन पांच राज्यों में जैसे आंध्र प्रदेश है, छत्तीसगढ़, झारखंड, महाराष्ट्र और उड़ीसा शामिल है। इसे मोबाइल सेवा के लिए जोड़ा जाएगा और परियोजना का वित्त पोषण सार्वभौमिक सेवा दायित्व से किया जाएगा। अगला है मुख्यमंत्री उद्यम क्रांति योजना। यह जो है मध्य प्रदेश मंत्रिमंडल द्वारा प्रदेश के शिक्षित युवाओं को स्वरोजगार से जोड़ने हेतु इस योजना की शुरुआत को मंजूरी दी गई है और इस योजना के लाभ प्रदेश के 18 से 40 वर्ष की आयु तक के न्यूनतम बारहवीं कक्षा पास युवाओं को प्राप्त होगा। और योजना के अंतर्गत विनिर्माण इकाई हेतु एक से 50 लाख रुपए तक परियोजना तथा सेवा इकाई का खुदरा व्यवसाय के लिए एक लाख से 25 लाख रुपए तक की परियोजना मान्य की जाएगी। अगला है डेयरी सहकार योजना। डेयरी डेयरी सहकार योजना जो है यह केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री अमित शाह द्वारा आनंद गुजरात में इस योजना का शुभारंभ किया गया। आगे देखते हैं, इस योजना को 5000 करोड़ रुपए के निवेश के साथ सहकारिता मंत्रालय भारत सरकार के अधीन राष्ट्रीय सहकारिता विकास निगम क्रियान्वित करेगा। नेक्स्ट है डेयरी सहकार के तहत पात्र सहकारितों को पशुधन विकास, दूध की खरीद, प्रसंस्करण, पैकेजिंग, विपणन, दूध एवं दूध उत्पादकों के भंडारण आदि के लिए वित्तीय मदद की जाएगी। नेक्स्ट है मुख्यमंत्री घासियारी कल्याण योजना। यह जो है केंद्रीय अमित शाह के द्वारा महिला को सहायतार्थ देहरादून उत्तराखंड में इस योजना का शुभारंभ किया गया है और इस योजना के तहत 30 प्रतिशत सब्सिडी दर पर दो रुपये प्रति किलो की दर से पशु आहार प्रदान किया जाएगा और योजना के अंतर्गत लगभग 2000 किसान लगभग 1000 एकड़ भूमि पर मक्के की खेती करेंगे और इस मक्के का उपयोग वैज्ञानिक तरीके से पौष्टिक पशु आहार बनाने में किया जाएगा। मुख्यमंत्री दुर्घटना बीमा योजना। तो उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा असंगठित क्षेत्र के पंजीकृत कामगारों को सुरक्षा प्रदान करने के उद्देश्य से इस योजना को लागू करने का निर्णय लिया गया है। और इस योजना के अंतर्गत कामगार की दुर्घटनावश अगर मृत्यु हो जाती है या फिर दिव्यांग की स्थिति में अधिकतम दो लाख रुपए की आर्थिक सहायता छह श्रेणियों में दी जाएगी, जिसे राज्य सरकार वहन करेगी। और योजना के अंतर्गत उत्तर प्रदेश असंगठित कामगार सुरक्षा नियमावली 2016 नियम 23 के साथ गठित असंगठित कामगार सामाजिक सुरक्षा अधिनियम 2008 की धारा दो के के एल एम एवं एन में असंगठित क्षेत्र के अंतर्गत परिभाषित श्रेणी पात्र होगी। अगला है मुख्यमंत्री जन आरोग्य योजना। यह जो है उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा लागू करने का निर्णय लिया गया है और इस योजना के तहत असंगठित क्षेत्र कामगारों को वित्तीय सुरक्षा प्रदान की जाएगी। योजना के अंतर्गत उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश सरकार उत्तर प्रदेश सामाजिक सुरक्षा बोर्ड के अंतर्गत पंजीकृत कामगारों परिवारजनों को पाँच लाख रुपए का कैशलेस इलाज की निःशुल्क सुविधा प्रदान करेगी। उत्तर प्रदेश राज्य सामाजिक सुरक्षा बोर्ड द्वारा State Agency for Comprehensive Health and Integrated Service के माध्यम से इस योजना का क्रियान्वयन किया जाएगा।
नेक्स्ट है स्वस्थ महिला स्वस्थ गोवा पहल। यह जो है पूर्व क्रिकेटर युवराज सिंह के द्वारा स्थापित UV can foundation UV can foundation द्वारा गोवा में इस पहल की शुरुआत की गई है। यह पहल यूवी कैन फाउंडेशन और एसबीआई फाउंडेशन और गोवा सरकार की साझेदारी से शुरू हुई है। इसके पहल के तहत गोवा में दो वर्ष की अवधि में एक लाख महिलाओं के लिए निःशुल्क स्तन कैंसर की जांच शुरू की जाएगी, जिसमें 50 प्रतिशत आयु योग्य महिलाएं आबादी शामिल है। और इस योजना के तहत आईब्रेस्ट डिवाइसेस का उपयोग करके स्तन कैंसर को निःशुल्क जांची जाएगी। गोवा सरकार की तरफ से भी सकारात्मक मामले के लिए मुफ्त उपचार प्रदान किया जाएगा। अब है ऑपरेशन और अभियान, ये छोटा सा टॉपिक है, पाँच से छः इसमें कंप्लीट कर देते हैं इसी में। बहुराष्ट्रीय नौसैनिक अभ्यास मिलन, ये जो 2022 में हुआ है और विशाखापत्तनम में आयोजित हुआ है। कब? 25 फरवरी से 4 फरवरी 4 मार्च तक होगा। और इसमें ग्यारहवें संस्करण का मुख्य विषय है सौहार्द सामंजस्य सहयोग। किसका? बहुराष्ट्रीय नौसैनिक अभ्यास मिलन का। नेक्स्ट है अभ्यास एकुवेरिन। यह जो है भारत मालदीव संयुक्त सैन्य प्रशिक्षण अभ्यास का ग्यारहवां संस्करण है और यह कटरू द्वीप जो मालदीव में संपन्न होगा हुआ है 6 से 19 दिसंबर 2021 को। अगला है पंद्रहवां द्विवार्षिक द्विपक्षीय अभ्यास दोस्ती। यह जो है भारत, मालदीव और श्रीलंका नौसेनाओं के बीच मालदीव में संपन्न हुआ 20 से 24 नवंबर 2021 को। अगला है भारत थाईलैंड समन्वित गश्ती अभ्यास बत्तीसवां संस्करण था और यह हिंद महासागर में आयोजित किया गया और इसमें भारतीय नौसेना के आईएनएस कामुर्ग ने भाग लिया। नेक्स्ट है ब्लू फ्लैग। यह बहुपक्षीय Germany, Italy, England, France, Bharat, Greece, America संयुक्त युद्धाभ्यास ओवेदा एयरवेस इजराइल में संपन्न हुआ। नेक्स्ट है कोकण शक्ति। यह जो है भारत यूनाइटेड किंगडम के सशस्त्र बलों के बीच पहले त्रिसेवा अभ्यास का समुद्री चरण अरब सागर में संपन्न हुआ कोकण शक्ति। अब है युद्धाभ्यास। ये युद्ध अभ्यास जो है ये भारत एवं अमेरिका की सेनाओं के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास का सत्रहवां संस्करण संयुक्त बेस एलडी फॉर्म्स रिचर्डसन अलास्का यानी यूएसए में संपन्न हुआ युद्ध अभ्यास 2021। किसके बीच? भारत और अमेरिका के सेना के बीच। तो ये हमारा, ये जो हमारा था ऑपरेशन और अभियान यहाँ पे समाप्त होता है। अब कल हम आयोग और समिति को देखेंगे क्योंकि यहाँ पे वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।